Hello everyone, welcome back to Select IAS. दोस्तों, यहाँ पर हम ज्योग्राफी के घटना चक्र को डिस्कस कर रहे हैं और आज आपकी ज्योग्राफी के घटना चक्र की आठवीं क्लास है। तो सात क्लासेस आपकी ऑलरेडी आ चुकी हैं, एक मैराथन क्लास भी आई है और इनकी प्लेलिस्ट इसी चैनल पर बना दी गई है Geography Ghatna Chakra के नाम से, तो आप प्लेलिस्ट को भी फॉलो कर सकते हैं। ज्योग्राफी के घटना चक्र के अलावा हम पॉलिटी और साइंस के घटना चक्र को भी डिस्कस कर रहे हैं, इनकी भी क्लासेस आ चुकी हैं और इनकी भी प्लेलिस्ट बना दी गई है, तो आप इन्हें भी एक बार ज़रूर देखें। तो आज का हमारा टॉपिक है भारत के राज्य और केंद्र शासित प्रदेश। तो भारत के राज्य और केंद्र शासित प्रदेश से ज्योग्राफी से जितना भी आपका प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आया है उसे हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भारत के राज्यों से किस प्रकार के क्वेश्चन आपसे लास्ट ईयर में पूछे गए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आपके सामने, लातूर किस प्रांत में है? तो लातूर किस प्रांत में है ये आपको बताना है। सही आंसर ऑप्शन बी होगा, लातूर आपका महाराष्ट्र राज्य का एक जिला है। तो आप याद रखेंगे कि लातूर महाराष्ट्र राज्य का एक जिला है। दूसरा क्वेश्चन है आपके सामने, विदर्भ। विदर्भ एक प्रादेशिक नाम है भारत में और यह है कहाँ पर है आपको बताना है। सही आंसर ऑप्शन बी होगा, तो विदर्भ महाराष्ट्र का अंग है। विदर्भ महाराष्ट्र का अंग है। देखिए, विदर्भ महाराष्ट्र राज्य का उत्तर पूर्वी प्रादेशिक क्षेत्र है। तीसरा क्वेश्चन है आपके सामने, पाट अंचल। पाट अंचल अवस्थित है। सही आंसर ऑप्शन बी होगा, झारखंड में। पाट अंचल कहाँ पर अवस्थित है? यह आपका झारखंड में है। देखिए, पाट अंचल छोटा नागपुर क्षेत्र में अवस्थित है। इस क्षेत्र में ऊंचे पहाड़ी शिखर होते हैं। छोटा नागपुर पठार का अधिकांश भाग झारखंड राज्य के अंतर्गत आता है। फोर्थ क्वेश्चन है आपका, झुमरी तलैया। झुमरी तलैया किस राज्य में स्थित है? देखिए, झुमरी तलैया रेडियो पर गीतों की फरमाइश के लिए प्रसिद्ध किस राज्य में स्थित है? सही आंसर ऑप्शन बी है, यह आपकी झारखंड राज्य में स्थित है। फिफ्थ क्वेश्चन है, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसे भारत का कोहिनूर कहा जाता है? तो भारत का कोहिनूर किसे कहा जाता है? सही आंसर ऑप्शन ए है, आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश को भारत का कोहिनूर कहा जाता है। देखिए, आंध्र प्रदेश के कोल्लूर की खान से ही विश्व प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्त किया गया था, इसी कारण इस राज्य को भारत का कोहिनूर कहा जाता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन है आपके सामने, मणिपुर का अधिकांश धरातल है। सही आंसर ऑप्शन डी है, मणिपुर का अधिकांश धरातल पर्वतीय है। मणिपुर की कुल भूमि का एक हजार आठ सौ तैंतालीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र नदी घाटी बेसिनों से संबंधित है, जो यहाँ की कुल भूमि का आठ प्रतिशत है, जबकि मणिपुर की बानवे प्रतिशत भूमि पहाड़ी और पर्वतीय किस्म की है।
सातवां क्वेश्चन है आपके सामने, मणिपुर में कुछ लोग लटकी हुई गाद से बंधे अपत्रन यानी कि वीड्स और सड़ती वनस्पति के तैरते हुए द्वीपों फ्लोटिंग आइलैंड पर बने हुए मकानों में रहते हैं। इन द्वीपों को कहते हैं, सही आंसर ऑप्शन सी होगा फुमडी। तो फुमडी, इन द्वीपों को क्या कहते हैं? फुमडी। तो फुमडी मणिपुर की लोकटक झील में तैरने वाले द्वीप हैं। आठवां क्वेश्चन है आपका, भारत के किस राज्य को सिलिकॉन स्टेट के नाम से जाना जाता है? सही आंसर ऑप्शन सी होगा कर्नाटक। कर्नाटक को सिलिकॉन स्टेट के नाम से जाना जाता है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, सूचना प्रौद्योगिकी के गढ़ कर्नाटक राज्य को आईटी पावर हाउस या सिलिकॉन स्टेट जैसे नामों से भी पुकारा जाता है। कर्नाटक में ही भारत की सिलिकॉन वैली के नाम से प्रसिद्ध बंगलुरु शहर स्थित है। नौवां क्वेश्चन है आपके सामने, कहा जाता है कि भारत में सिलिकॉन वैली स्थित है। सही आंसर ऑप्शन ए है बंगलुरु में। तो भारत में सिलिकॉन वैली बंगलुरु में स्थित है। दसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सही सुमेलित है? सही आंसर ऑप्शन बी होगा पालनपुर गुजरात। तो यह आपका सही सुमेलित है, बाकी सब यहाँ पर गलत है। आप देख सकते हैं औरंगाबाद आपका महाराष्ट्र में है, पालनपुर गुजरात में है, हुबली कर्नाटक में है, गुंटूर आंध्र प्रदेश में है। ग्यारहवां क्वेश्चन है आपके सामने, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? सही आंसर ऑप्शन डी होगा आंध्र प्रदेश मालनाड। यह आपका सही सुमेलित नहीं है, बाकी सब यहाँ पर सही दिए गए हैं। देखिए मलनाड, मलनाड कर्नाटक का एक पहाड़ी प्रदेश है जो घने जंगलों से कवर है, अतः मलनाड कर्नाटक का क्षेत्र है, न कि आंध्र प्रदेश का, तो आपको इसे ध्यान रखना है। बारहवां क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित नगरों में से कौन राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश में अवस्थित है? अंबाला, खुर्जा, करनाल या रोहतक। आपको यहाँ पर सही उत्तर बताना है। देखिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को डिलीट कर दिया गया था, तो यह एक विवादित प्रश्न है, इसलिए हम इसे नहीं देखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तेरहवां क्वेश्चन है आपके सामने, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में नहीं सम्मिलित है। सही आंसर ऑप्शन बी होगा पंजाब का भाग। तो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में पंजाब का भाग सम्मिलित नहीं है। फोर्टीन क्वेश्चन है आपके सामने, यदि कोई पश्चिम से पूर्व की यात्रा करे तो नीचे दिए हुए विकल्पों में से मिलने वाले चार नगर या शहर कौन से सही क्रम है? सही आंसर ऑप्शन बी होगा बीकानेर, अलीगढ़, दरभंगा और नौगांव। पश्चिम से पूर्व की यात्रा पर आपको ये शहर इस क्रम में मिलेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, बीकानेर आपका राजस्थान में है, अलीगढ़ उत्तर प्रदेश में है, दरभंगा बिहार में है, नौगांव यह आपका असम में है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, यहाँ पर आपको एक मानचित्र दिखाया गया है और कुछ पॉइंट दिए गए हैं ए बी सी डी करके। तो यह हिमाचल प्रदेश राज्य के अंदर आपको चार पॉइंट बताए गए हैं। आपको बताना है कि ये कौन कौन से ये, ये पॉइंट किसको इंडिकेट करते हैं। सही आंसर ऑप्शन सी होगा, बारामूला, श्रीनगर, अनंतनाग और कारगिल, ये इन्हें इंडिकेट करते हैं। देखिए A point Baramulla, B point Srinagar, C point Anantnag और डी पॉइंट कारगिल। सोलहवां क्वेश्चन है आपके सामने, निम्न वाक्यों में कौन सा सही है? सही आंसर ऑप्शन ए होगा, मध्य प्रदेश की सीमा सात राज्यों से लगी है, तो यह आपका यहाँ पर सही दिया गया है, बाकी सब गलत है। देखिए प्रश्नकाल में विकल्प ए सही उत्तर था, वर्तमान संदर्भ में मध्य प्रदेश की सीमा पांच राज्यों गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र में लगी हुई है, अतः कथन ए आपका गलत हो जाएगा। हाँ, प्रश्नकाल देखिए कब का प्रश्न है, ये 1993 का प्रश्न है, तो उस तब से चीज़ें काफ़ी बदल जाती हैं, इसीलिए आपको थोड़ा अपडेट भी रहना है, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सत्रहवां क्वेश्चन है आपका, क्षेत्रफल के अनुसार निम्नलिखित राज्यों का सही अवरोही क्रम क्या है? आंध्र प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। सही आंसर ऑप्शन डी होगा। तीन चार एक दो, तीन मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश और देन बिहार, ये आपका क्षेत्रफल के अनुसार सही। देखिए सही अवरोही क्रम है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश और बिहार। अठारहवां क्वेश्चन है आपके सामने, निम्न राज्यों में से किसका क्षेत्रफल सबसे कम है? सही आंसर ऑप्शन डी होगा, तमिलनाडु। तमिलनाडु राज्य का क्षेत्रफल सबसे कम है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, भारत के समस्त राज्यों में क्षेत्रफल अनुसार उत्तर प्रदेश का क्या स्थान है? सही आंसर ऑप्शन डी होगा, चौथा। तो आप देख सकते हैं क्षेत्रफल के संदर्भ में भारत के शीर्ष चार राज्य हैं राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश। बीसवां क्वेश्चन है आपके सामने, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा जनसंख्या की दृष्टि से द्वितीय और क्षेत्रफल की दृष्टि से तृतीय स्थान पर है? तो फ्रेंड्स सही आंसर होगा ऑप्शन डी, महाराष्ट्र। 2011 की जनगणना के अनुसार महाराष्ट्र जनसंख्या की दृष्टि से द्वितीय एवं क्षेत्रफल की दृष्टि से तृतीय स्थान पर है। 21 क्वेश्चन है, भारत का लगभग 30% क्षेत्र तीन राज्यों में समाहित है और ये तीन राज्य हैं आपके राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पर सही है। 22 क्वेश्चन है, क्षेत्रफल के क्रम में भारत के तीन बड़े राज्य हैं। सही आंसर ऑप्शन ए होगा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। 23 क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन भारत के राज्यों का उनके क्षेत्रफल के अवरोही क्रम में सही क्रम है? सही आंसर ऑप्शन सी है, छत्तीसगढ़, झारखंड, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। 24 क्वेश्चन है आपका, भारत के निम्नलिखित राज्यों को उनके भौगोलिक क्षेत्र के घटते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। सही आंसर ऑप्शन सी होगा। ऑप्शन सी आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए निम्नलिखित राज्यों का क्षेत्रफल के अनुसार घटता हुआ क्रम निम्न प्रकार है, राजस्थान, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु। 25 क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राज्य है क्षेत्रफल में सबसे छोटा है? सही आंसर ऑप्शन डी होगा, उत्तराखंड। तो उत्तराखंड सबसे छोटा है। 26 क्वेश्चन है, भारत में जनसंख्या के अनुसार तीसरा क्षेत्रफल में बारहवां राज्य है। सही आंसर ऑप्शन डी होगा, बिहार। तो बिहार जनसंख्या की दृष्टि से भारत का तीसरा बड़ा राज्य है और क्षेत्रफल की दृष्टि से बारहवां बड़ा राज्य था।
तेलंगाना के गठन के बाद क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का स्थान तेरहवां हो गया है। ज्ञातव्य है कि जम्मू और कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश घोषित किए जाने के उपरांत क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का स्थान पुनः बारहवां हो गया है। 27 क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित राज्यों में कौन से उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती हैं? पंजाब, राजस्थान, छत्तीसगढ़ या झारखंड? तो आपको सही उत्तर यहाँ पर बताना है। सही आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन बी होगा। ऑप्शन बी आप देख सकते हैं, ऑप्शन बी है आपका दो, तीन और चार, यानी कि राजस्थान, छत्तीसगढ़ और झारखंड यह उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती हैं। तो इसे चलिए समझते हैं। देखिए, उत्तर प्रदेश की सीमा से स्पर्श करने वाले कुल आठ राज्य एवं एक केंद्र शासित प्रदेश है, जो इस प्रकार है: हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, उत्तराखंड। केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली। विकल्प में प्रस्तुत पंजाब राज्य उत्तर प्रदेश का सीमावर्ती राज्य नहीं है। 28 क्वेश्चन है, असम कुल मिलाकर कितने राज्यों एवं केंद्र शासित क्षेत्रों से घिरा हुआ है? सही आंसर ऑप्शन बी होगा सात। तो सात राज्यों से घिरा हुआ है। असम राज्य की सीमाएं कुल सात राज्यों से मिलती हैं। 29 क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ की सीमा उभयनिष्ठ नहीं है। सही आंसर ऑप्शन बी है बिहार के साथ। छत्तीसगढ़ की सीमा बिहार के स्पर्श नहीं करती है। तीसवा प्रश्न है, निम्न नगरों में से माध्य समुद्र तल से किसकी ऊंचाई अधिकतम है? सही आंसर ऑप्शन ए होगा बंगलुरु। तो बंगलुरु की ऊंचाई सर्वाधिक है। थर्टी वन क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से कथन राजस्थान के मरु क्षेत्र के लिए सही हैं? सबसे पहला कथन है, यह विश्व का सबसे घना बसा मरुस्थल है। दूसरा, यह लगभग दस हजार वर्ष पुराना है, जिसका कारण अत्यधिक मानवीय हस्तक्षेप रहा। यहाँ केवल 40 से 60 प्रतिशत क्षेत्र ही कृषि हेतु उपयुक्त है। शुद्ध बोए गए क्षेत्र में वृद्धि के कारण चरागाह क्षेत्र के विस्तार पर कुप्रभाव पड़ा है। सही आंसर ऑप्शन डी है। यहाँ पर एक, दो, तीन, चार सभी कथन सही दिए गए हैं। तो इसे आप देख सकते हैं कि राजस्थान का मरु क्षेत्र विश्व का सबसे घना बसा मरुस्थल है। यह अनुमानतः दस हजार वर्ष पुराना है। यहाँ केवल चालीस से साठ प्रतिशत क्षेत्र ही कृषि हेतु उपयुक्त है। सिंचाई सुविधाओं में विकास के फलस्वरूप शुद्ध बोए गए क्षेत्र में वृद्धि के कारण चरागाह क्षेत्र के विस्तार पर कुप्रभाव पड़ा है। थर्टी टू क्वेश्चन है आपके सामने, भारत का एक विशेष राज्य निम्नलिखित विशेषताओं से युक्त है। यह उसी अक्षांश पर स्थित है जो उत्तरी राजस्थान से होकर जाता है। इसका 80 प्रतिशत से अधिक क्षेत्र वन आवरण अंतर्गत है। 12 प्रतिशत से अधिक वनाच्छादित क्षेत्र इस राज्य के रक्षित क्षेत्र नेटवर्क के रूप में है। तो आपको बताना है कि निम्न राज्यों में से कौन सा एक ऊपर दी गई सभी विशेषताओं से युक्त है। चार राज्य यहाँ पर आपको दिए गए हैं। सही आंसर ऑप्शन ए होगा अरुणाचल प्रदेश। देखिए 28 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा अरुणाचल प्रदेश के मध्य भाग और उत्तरी राजस्थान से होकर गुजरती है। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार अरुणाचल प्रदेश का लगभग 80 प्रतिशत भाग वन आवरण के अंतर्गत है और यहाँ का लगभग 12 प्रतिशत वन क्षेत्र इस राज्य के रक्षित वन के नेटवर्क में है। 33 क्वेश्चन है, कौन सा राज्य है?
उत्तर पूर्वी राज्यों की सात बहनों का भाग नहीं है। सही आंसर ऑप्शन बी होगा पश्चिम बंगाल। देखिए, उत्तर पूर्वी राज्यों में सात बहनों के नाम से प्रसिद्ध राज्य हैं अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा। पश्चिम बंगाल इसमें सम्मिलित नहीं है। थर्टी फोर क्वेश्चन है, वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में जब आंध्र राज्य एक अलग राज्य बना तब उसकी राजधानी कौन बनी थी? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन बी। ऑप्शन बी है आपका कुर्नूल। तो कर्नूल, देखिए उन्नीस सौ तिरपन में जब आंध्र प्रदेश राज्य एक अलग राज्य बना था तब उसकी राजधानी तब उसकी राजधानी कर्नूल बनी थी। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, मद्रास राज्य के अंतर्गत तेलुगु भाषाइयों के अधिकारों के लिए आमरण अनशन करने वाले अमरजीवी पोट्टी श्री रामुलु की मृत्यु के पश्चात हुए जन आंदोलन के फलस्वरूप अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश को अलग राज्य बनाया गया, जिसकी राजधानी कर्नूल बनी। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को आंध्र प्रदेश में हैदराबाद स्टेट के तेलंगाना क्षेत्र के संविलीन होने के पश्चात इसकी राजधानी हैदराबाद बनाई गई। थर्टी फाइव क्वेश्चन है आपका, देश के किस प्रदेश में सबसे अधिक जिले हैं? सही आंसर ऑप्शन डी होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक जिले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश में बावन, महाराष्ट्र में छत्तीस, तमिलनाडु में अड़तीस और उत्तर प्रदेश में पिछहत्तर जिले हैं। ठीक है, थर्टी सिक्स क्वेश्चन है, भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से भारत के निम्न जिलों में से कौन सा जिला सबसे बड़ा है? सही आंसर ऑप्शन बी होगा कच्छ। तो आप देख सकते हैं कच्छ जिला सबसे बड़ा है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। थर्टी सेवन क्वेश्चन है, सोनभद्र जिले को स्पर्श करती हैं। सही आंसर ऑप्शन सी होगा चार राज्यों की सीमाएं। सोनभद्र जिलों को चार राज्यों की सीमाएं स्पर्श करती हैं। थर्टी एट क्वेश्चन है आपका, चार दक्षिणी राज्य आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु में से कौन सा सबसे अधिक भारतीय राज्यों के साथ सीमावर्ती है? सही आंसर ऑप्शन सी होगा आंध्र प्रदेश और कर्नाटक में से प्रत्येक। देखिए प्रश्नकाल के दौरान विकल्प सी सही था। वर्तमान में आंध्र प्रदेश के पुनर्गठन के बाद दिए गए राज्यों और उनकी सीमाओं की स्थिति के आधार पर सर्वाधिक राज्य की सीमाओं को स्पर्श करने वाला राज्य कर्नाटक है। थर्टी नाइन क्वेश्चन है, निम्नलिखित राज्यों के समूहों में से कौन एक तेलंगाना राज्य की सीमा बनाता है? सही आंसर ऑप्शन ए होगा आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़। तेलंगाना राज्य की सीमा छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश को स्पर्श करती है। चालीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सुमेल नहीं है? सही आंसर ऑप्शन बी होगा मणिपुर आइजोल। ये आपका सुमेल नहीं है क्योंकि मणिपुर की राजधानी इम्फाल है, जबकि आइजोल मिजोरम की राजधानी है। इकतालीस क्वेश्चन है, गुजरात की राजधानी कौन सी है? सही आंसर ऑप्शन सी होगा गांधीनगर, ये आप सभी को पता होगा।
42 क्वेश्चन है आपके सामने, राजस्थान की राजधानी कौन सी है? सही आंसर ऑप्शन ए है जयपुर। 43 क्वेश्चन है, ईटानगर किस राज्य की राजधानी है? सही आंसर ऑप्शन डी है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर है। मिजोरम की राजधानी आइजोल, त्रिपुरा की अगरतला, पुदुचेरी की राजधानी पुदुचेरी है। 44 क्वेश्चन है, भारत के उनतीसवें राज्य की राजधानी है। सही आंसर ऑप्शन ए होगा हैदराबाद। देखिए आप सभी को पता है कि 2 जून 2014 को आंध्र प्रदेश से विभाजित होकर तेलंगाना भारत का उनतीसवां राज्य बना। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है। आंध्र प्रदेश की नई राजधानी का निर्माण अमरावती में हो रहा है। 26 जनवरी 2020 से भारत में कुल 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। 45 क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सुमेलित है? सही आंसर ऑप्शन सी होगा मिजोरम आइजोल। यहाँ पर आप देख सकते हैं असम की राजधानी दिसपुर, मेघालय की राजधानी शिलोंग, मिजोरम की राजधानी आइजोल, नागालैंड की राजधानी कोहिमा है। 46 क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा एक सुनियोजित राजधानी नगर नहीं है? सही आंसर ऑप्शन सी होगा बंगलुरु। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चंडीगढ़, भुवनेश्वर और गांधीनगर सुनियोजित राजधानी नगर हैं, जबकि बंगलुरु सुनियोजित राजधानी नगर नहीं है। 47 क्वेश्चन है, आपको दो सूची दी गई है राज्य और राजधानियों की, आपको इनका मिलान करना है। सही आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन बी होगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए असम की राजधानी दिसपुर, नागालैंड की राजधानी कोहिमा, अरुणाचल प्रदेश की ईटानगर, मेघालय की शिलोंग है। 48 क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया गया है राज्य राजधानियों का, फिर से आपको इनका मिलान करना है। आपको पता है कि असम की राजधानी दिसपुर है, गुजरात की गांधीनगर है, मिजोरम की आपकी आइजोल है और मणिपुर की इम्फाल है। तो इन्हें आपको याद कर लेना है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं सही मिलान यहाँ पर आपको दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मणिपुर की राजधानी क्या है? इम्फाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 49, भारत का कौन सा राज्य अधिकतम राज्य सीमाओं को छूता है? सही आंसर ऑप्शन डी होगा उत्तर प्रदेश। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा कुल आठ राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश से मिलती है, जो इस प्रकार है। तो उत्तर प्रदेश की सीमा मिलती है आपकी हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, उत्तराखंड और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से। मध्य प्रदेश की सीमा पांच राज्यों गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र से लगती है। आंध्र प्रदेश की सीमा पांच राज्यों से लगती है। यदि पुदुचेरी केंद्र शासित प्रदेश के यनम क्षेत्र को जोड़ा जाए तो सीमा छह राज्यों से लगी मानी जाएगी। कर्नाटक की सीमा छह राज्यों से लगती है, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, गोवा, केरल और तमिलनाडु। पचासवां क्वेश्चन है आपके सामने, मध्य प्रदेश से किस राज्य की सीमा नहीं लगती? सही आंसर ऑप्शन सी होगा झारखंड। तो मध्य प्रदेश की सीमा उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान के साथ लगती है। झारखंड की सीमा बिहार, पश्चिम बंगाल, ओडिशा, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश से लगती है। इन्हें आपको यहाँ पर ध्यान देना है। देखिए यहाँ पर आपके राज्यों से जितने भी प्रश्न पूछे गए थे उन्हें हमने यहाँ पर कवर किए हैं। अभी आपका जो दूसरा सब टॉपिक है वो है आपका केंद्र शासित प्रदेश। केंद्र शासित प्रदेश से कौन कौन से प्रश्न पूछे गए हैं, चलिए इन्हें देखते हैं। देखिए सबसे पहला प्रश्न है आपके सामने, भारत में केंद्र शासित राज्यों की संख्या कितनी है? तो इसका देखिए 2010 का प्रश्न है आपके सामने, उस टाइम पर इसका सही आंसर ऑप्शन बी था सात। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि प्रश्नकाल में भारत में सात केंद्र शासित प्रदेश थे। 26 जनवरी 2020 से भारत में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। 26 जनवरी 2020 से दादरा और नगर हवेली तथा दमन और दीव का विलय कर एक केंद्र शासित प्रदेश दादरा और नगर हवेली दमन और दीव कर दिया गया है। अन्य केंद्र शासित प्रदेश इस प्रकार हैं: दिल्ली, चंडीगढ़, लक्षद्वीप, पुदुचेरी, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह, जम्मू और कश्मीर और लद्दाख। दूसरा प्रश्न है आपका, भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य है। सही आंसर ऑप्शन सी होगा, दिल्ली। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रश्न में उल्लिखित संघ राज्य क्षेत्रों में दिल्ली क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है। 26 जनवरी 2020 की स्थिति के अनुसार भारत का सबसे बड़ा राज्य लद्दाख है, संघ राज्य लद्दाख है। तीसरा क्वेश्चन है आपका, भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित क्षेत्र कौन सा है? सही आंसर ऑप्शन सी होगा, लक्षद्वीप। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित क्षेत्र लक्षद्वीप है। भूभाग की दृष्टि से लक्षद्वीप सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है। इसके अलावा जनसंख्या की दृष्टि से भी लक्षद्वीप की जनसंख्या सबसे कम है। लक्षद्वीप के अंतर्गत कुल 36 द्वीप आते हैं। चौथा प्रश्न है, पुदुचेरी का क्षेत्र विभाजित पाया जाता है। इसका सही आंसर होगा आपका देखिए ऑप्शन सी, ऑप्शन सी आपका सही आंसर है, तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश राज्यों में। पुदुचेरी चार अलग-अलग जिलों में विभाजित है, जिनमें से दो कराईकल और पुदुचेरी तमिलनाडु के पास विस्तारित हैं। इसके अलावा यनम आंध्र प्रदेश के पास तथा माहे केरल के पास विस्तारित है। पांचवा क्वेश्चन है, निम्न में से एक केंद्र शासित क्षेत्र नहीं है। सही आंसर ऑप्शन ए होगा, त्रिपुरा। देखिए प्रश्नकाल के अनुसार उपयुक्त विकल्पों में त्रिपुरा एक राज्य है, जबकि दमन एवं दीव, लक्षद्वीप, पुदुचेरी केंद्र शासित प्रदेश हैं। त्रिपुरा तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा है। 26 जनवरी 2020 से दादरा और नगर हवेली तथा दमन और दीव का विलय कर एक केंद्र शासित प्रदेश दादरा और नगर हवेली दमन और दीव कर दिया गया है। छठा क्वेश्चन है आपका, दमन और दीव के बारे में कौन सा कथन सत्य है? पहला कथन है, स्वतंत्रता उत्तर ब्रिटिश आधिपत्य में था। दमन और दीव के बीच खंबात की खाड़ी है, इसकी राजधानी दमन है। सही आंसर ऑप्शन बी होगा। यहाँ पर दो तीन कथन ही आपके सही दिए गए हैं। दमन और दीव के बीच खंबात की खाड़ी है और इसकी राजधानी दमन है। तो आप यहाँ पर इसे देख सकते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सिलवासा राजधानी है। सही आंसर ऑप्शन बी होगा, दादरा एवं नगर हवेली की। नाइन्थ क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? सही आंसर ऑप्शन ए होगा, गोवा। तो आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका केंद्र शासित प्रदेश से रिलेटेड जितना भी प्रश्न था वो हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। अभी आपका नेक्स्ट टॉपिक प्रजाति या जनजातियों का होने वाला है। तो जनजातियों से रिलेटेड जितना भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है इसे हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much friends for watching the class. Keep watching, please like, share and subscribe. Thank you.